हलो इस्टूरेन गुड आफ्टरनून माईसल्फ विजय दू आज की लेक्चर में हम लोग फंक्शन साब पर्सनल मेंजमेंट के बारे में डिसकस करते हैं तो पर्सनल मेंजमेंट के क्या फंक्शन से फर्स्ट है में पावर प्लानिंग सेकेंड है रिकूट्मेंट थर्ड है में पावर प्लानिंग में क्या है एनलाइजिंग देखेंगे कि अपने पास जो इंप्लॉई है यह मैं पावर है वो कैसा अवलेबल है फिर फ्यूचर में पावर फोरकास्ट करेंगे कि कैसा आप आपको प्लांट है या और्गेंशन को एकस्पांड करना है तो कैसे वहां पर अपने पास जो कस्टमर या जो है वरकर्स है में पार होना चीए उनके इंप्लॉईमेंट के प्रोग्राम्स डेवलोपिंग प्लांइंग में क्या है की टू मेंशियल फंक्शन में है आपका प अपने में पावर और सेखंड इसमें आपका यू इंटिलायजेशन थार्ड मोटिवेशन में पावर का जूमेंन का मोटिवेशन अपने स्टाप को टाइम टू मोटिवेट करना पड़ेगा तभी टविक यह ऊप्विट्वेंट कर सकते हैं है अगर एक दूसरे साराइशन होगा जो एंप्लॉई है वह अपना वर्क क्या करेगा एफेक्टिवली कर दो एफिसेंटली कर सकता है नीड अप मैंपावर प्लानिंग इससे क्या हो सकता है शॉर्टेज अइंड सर्प्लेस केंड भी अडेंटिफाई हो सकता है ठीक है और क्यों